अल्जाइमर्स डीमेस्य विमारी के इलाज को लेकर अच्छी बीएचियू से हैं यहांके आयूर्वेद सेकेल्टी के कायच चिकिस्था विभाग में इसकी मैडिसिन तयार गी गई है। नाम रखा है व्रामनी घ्रट। आयूर्वेद के मानच चिकिस्था एकाई में प्रमुद्जेस तिरपार्थी और उनकी पूर्म सोधार्ती डॉक्टर विचा तिरपार्थी ने अल्जाइमर्स डीमेशिया के 86 मरीजों पर रिसर्च की है। इसमें 40 से ले गरपि 84 साल तक के लोग शानिक हैं। इन लोगों पर दवा के पॉजिटिव डिजर्ट आई है। अल्जाइमर्स डीमेशिया भूलने की बिमारी है। आई-म-स-BHU के डॉक्टर का कहना है कि खुद को मेंटली एक्टिवी नहीं रखने वालों को अल्जाइमर्स डीमेशिया की दिक्कत हो रही है। अमोमन पश्चिमी देशों में होने वाले बिमारी अब भारत में तेली से पावपसार रही है। इस बिमारी के लिए माना जाता है कि एक बार होने के बार ठीक होना मुश्पिल होता है। पुर्मोट जेश तिरपाठी ने बताया इसके पहले उन्हें चूहों पर प्रयोग किया। इनके दिमारी के अंदर वाले हिस्से में देखा गया तो ये पता चला कि रोग को बढ़ने से रुप गया था। सामने आया कि कोशिकाओं के बनस्ट होने से स्पीड कम हो गए है। हाना कि इस दवा को लेकर कोई रेजिस्ट्रेशन या दावा नहीं किया गया है। अभी ये रिसर्स्ट के लेवल पर गी है। भामिग्रत एक तरह का पाउडर है इसे देशी घी में तयार करके बनाया गया है। डॉक्टर रिचा तिरपाठी ने बताया आयूवेद के अनुसार ये दवा मरीजों को खाली पेठी की जाती है। इस दवा को लेने के एक घंटे बाद कुछ भी खाना नहीं होता है। अस पाने भूलने की बिमारी को डिमेशिया कहते हैं इसका इलाज हैं मगर अलजाइमर्स डिमेशिया अभी तक ला इलाज है। वेस्टर देसों में यह एक कॉमन बिमारी थी इसके पीछे परिवार का साइकोलोजिकल और इमोशनल सपोर्ट ना मिलना। नुक्लियर फैमिली का चलंग तेजी से बढ़ना हैं हम भालत में भी ऐसे मरीजे के संक्या बढ़ दें है। यो रिपोर्ट आइपिया।